नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। मध्य एशिया में हमले और कूटनीति की राजनीति अपने चरम पर है और सीरिया संघर्ष पर हमसे बातचीत करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार प्रबीर हैं। तो प्रबीर, अभी जो तुर्की की तरफ से सीरिया में हमला हो रहा था उसी को रोकने के लिए अमेरिका और तुर्की का जॉइंट स्टेटमेंट आया है कि पांच दिन के लिए उसमें विराम लगाई जाए, तो इसकी अहमियत क्या है?
देखिए, पहली बात तो यह गलत होगा कहना कि अमेरिका और तुर्की के बीच में बात हो रही थी कि सीरिया पर जो उन्होंने हमला किया तो उसके बारे में बातचीत कर रहे हैं, क्योंकि सीरिया पर हमला सीरिया के बिना कैसे बातचीत हो सकती है। तो अमेरिका इसमें पार्टी क्यों बन रहा है, ये तो सबसे बड़ी बात है। इसीलिए पार्टी बन रहा है क्योंकि अब तक जो आपके ईस्टर्न एरिया है आ, सीरिया के, उस पर अमेरिका कब्जा किए हुए था वाईपीजी जो Kurdish फोर्सेस है उसके साथ मिलके, और उन्होंने एक SDF कह के एक पूरा और एक कुछ लोगों को शामिल करके तथाकथित एक फ्रंट बनाया था जिसकी नेतृत्व तो Kurdish वाईपीजी कर रहा था, और अमेरिका उसके ऊपर सामरिक छत्र छाया एक स, एक सब एक हिसाब से बिछाया हुआ था कि हम इस एरिया को सीरियन फोर्सेस को घुसने नहीं देंगे। अब ऐसे वो बातचीत करना चाहते कि एज if कि ये इस पार्ट का मालिक है, जबकि वो इस पर कोई उनका इलीगल पूरी प्रेजेंस ही इलीगल है, कोई लोकस स्टैंड है इस इलाके में उनका नहीं है अंतर्राष्ट्रीय नियमों के ऊपर। अब उन्होंने क्या किया है, जब उनको लगा कि तुर्की इसमें हमला करना चाहता है, उसको Kurd Kurdish फोर्सेस जो है, क्योंकि वो Kurdish फोर्सेस पीकेके के साथ है जो कि साउथ Turkey में, जिस पर Turkey ऑलरेडी हमला कर रहा है, उनका वो लीगल एंटिटी नहीं मानता है, कहता टेररिस्ट एंटिटी है, तो उसके साथ मिलके अमेरिका इस इलाके को उनके हवाले कर दे रहा था, उसके खिलाफ Turkey का अटैक है। तो Turkey का अटैक सिर्फ सीरिया पे नहीं है, पर अमेरिकी छत्र छाया में जो Kurdish फोर्सेस को ईस्टर्न सीरिया, जो करीब करीब 25 परसेंट लैंड एरिया है सीरिया का, उसको हैंडओवर करने का, इसके ऊपर तेल की खदानों को उसमें हैंडओवर करने का, और इस एरिया का एरिया जो है, इलाका जो है, Kurd प्रधान एरिया नहीं है, सिर्फ जो नॉर्दर्न बेल्ट है उसमें Kurdish प्रेजेंस है, दूसरे एरिया के में तो अरब नॉर्मल अरब बसिंदे हैं और इवन नॉर्दर्न बेल्ट में और भी एथनिसिटीज़ के लोग हैं, आर्मेनियंस है, असीरियंस है, अरब है, तो मिक्स्ड पॉपुलेशन है वहाँ पे। और पूरी Kurdish पॉपुलेशन सीरिया में सात परसेंट से ज़्यादा नहीं है। तो ये इनको 25 परसेंट इलाका देने का मतलब था इस पर अमेरिका का कब्जा बनाना। तो ये विफल हो रहा है इस वक्त, क्योंकि Turkey इसको समझता है उसके लिए खतरा है, क्योंकि Kurdish फोर्सेस के खिलाफ उनकी संघर्ष सदर्न Turkey में चल रहा है और उसमें उन्होंने बहुत सारे हमले किए हैं, शहरों पर अटैक्स किए हैं अपने देश के अंदर। तो उनको लगता था ये उनके लिए लंबे अरसे के लिए खतरा है। तो अमेरिका और तुर्की का जो इस पर टक्कर हुआ है इस north Kurdish northern north eastern Syria में, तो ये मुख्य चीज़ है कि उस पर एक खतरा Turkey के लिए जो पैदा हो रहा था। इसीलिए वहाँ पर उनको शांत करने के लिए, क्योंकि Turkey नेटो का पार्ट भी है, तो उनको शांत करने के लिए गया है वाइस प्रेसिडेंट पेंस गया है उसमें, और दिखाना चाहता हम अभी भी इसमें Turkey के साथ मिल के कुछ कर रहे हैं और हमारा एक हिसाब से इस इलाके इन इश्यूज़ पे हम दखल अंदाजी अभी भी कर सकते। हकीकत है ये चीज़ अमेरिका का बाहर चला गया है, अमेरिका के हाथ से निकल गया है। वहाँ उन्होंने कह दिया है कि हम अपना फोर्सेस पूरे इलाके से विड्रॉ करेंगे और तेल के जहाँ पर खदानें हैं उनका क्या स्थिति होगा देखने लायक देखने पड़ेगी। पर Kurdish फोर्सेस जितने हैं इन्होंने इस वक्त सीरिया के साथ समझौता कर रही कर लिए हैं और अगर वो नहीं होते अमेरिका के साथ तो इस ईस्टर्न इलाके में जो तेल के जो खदाने हैं, उनके ऑयल वेल्स है, गैस वेल्स है, वो संपद जो है उसका कंट्रोल अमेरिका के पास रहना मुमकिन नहीं है। उनके सिर्फ पाँच हज़ार सैनिक पूरे इलाके में है, दो हज़ार उनकी आर्म फोर्सेस स्पेशल फोर्सेस का और तीन हज़ार जिसको कहते हैं मर्सिनरी, पैसे से लिया हुआ जो सेनाएं हैं। तो पाँच हज़ार से इस लड़ाई में कोई शिरकत नहीं कर सकते। और हवाई जहाज़ की जो ताकत था उनका, उसके वजह से उन्होंने यूफ्रेटिस नदी को सीरियन फोर्सेस को क्रॉस नहीं करने दिया था, वो अब जो है इस वक्त नहीं चल सकता। तो इसको सब चीज़ देखते हुए Turkey और अमेरिका के बीच में जो संधि हुआ है, तथाकथित जो संबंध, जैसे जो एक स्टेटमेंट आया है, उसमें पाँच दिन का युद्ध विराम की घोषणा अमेरिका कर रहा है। तुर्की कहा कि ऐसे कोई युद्ध विराम हमने नहीं घोषित घोषित किया है, कोई सीज फायर नहीं है। हमने कहा कि पाँच दिन के लिए हम इसको स्थगित रखते हैं और कोई सीज फायर इसको हम नहीं कहते।
तो ये ग्राउंड रियलिटी इस वक्त है कि सीरिया, टर्की, Kurdish फोर्सेस और RUSSIA, ये चार देश मिलके इसका निर्णय करेंगे। उसके लिए एर्दोगान PUTIN से मिलने अगले हफ्ता जा रहे हैं, तो उसकी वही असली चीज़ होगी।
हाँ हाँ।
ये तो सिर्फ दिखावे के लिए अमेरिका अपना क्या कहते हैं ना, उसका फेस सेविंग कर रहा है, क्योंकि बड़ी गाली पड़ी है कुर्दों के से इतना उकसाया, इसके बाद पीछे भाग गए आप।
हाँ सर, यही कि एक भूमिका तो RUSSIA की भी बनती है और RUSSIA के आने के बाद जो और सारे क्षेत्रीय समीकरण हैं वो कैसा बदलता हुआ दिख रहा है यहाँ पे?
देखिए, सबसे बड़ी बात जो है इस वक्त अमेरिका जो स्पॉइलर के रूप में था कि कोई भी चीज़ आगे बढ़ने नहीं दे रहा था, वो भूमिका उसकी ख़त्म हो गई कि दो साल टर्की ने इंतज़ार किया कि Kurdish फोर्सेस को आप इस तरह से बढ़ावा न दें, ये हमारे लिए ख़तरा है। अब Kurd और टर्की के बीच में जो लड़ाई चल रही है पीके के लेकर, जो Kurdish मुख्य Kurdish संगठन है, उस पर मैं इस वक्त मैं जाना नहीं चाहता हूँ, पर मुख्य चीज़ जो है Kurdish फोर्सेस की अगर इस कॉरिडोर में उसका कब्जा रहता है तो टर्की के मुताबिक ये उसके लिए खतरा है। ये Kurdish फोर्सेस इस तरह से इस इलाके में अपना साध आज़ाद तरीके से इस इलाके को चला नहीं सकते, क्योंकि उतना सामरिक शक्ति उनके पास है नहीं। तो अमेरिका के छाया में ये जो कर रहे थे उसका टर्की का मुखालफत था, और ये नेटो दो दोनों मुल्क नेटो के बीच में है जो टक्कर की बात है। तो इस वक्त जब अमेरिका हट गए तो उस इलाके में बहुत दिन से इन फोर्सेस के साथ RUSSIA के भी कम्युनिकेशन चैनल्स खुले हुए थे। Kurdish फोर्सेस अब जानते ही हैं सीरिया के साथ रशियन ताकत है ही इस वक्त, IRAN भी उसके साथ है। तो Kurdish फोर्सेस के साथ लगता है पहले से ही बातचीत चल रही थी कि अमेरिका अगर हट जाता है, क्योंकि अमेरिका का तुर, तुर्की का सामना ज़्यादा दिन तक नहीं करेगा, तब आप क्या करेंगे। लगता है ये पहले से बातचीत हो रखी थी, इसलिए अमेरिका हट जाने के बाद तुरंत टर्की सीरिया के साथ Kurdish फोर्सेस ने समझौता कर लिए, और इसके पीछे गारंटी जो है RUSSIA की है, और RUSSIA की भी टर्की के साथ संबंध इस वक्त काफ़ी अच्छे हैं। S-400 जो उनकी मिसाइल एंटी मिसाइल शील्ड वगैरह है, ये उन्होंने रूस से ख़रीदा है। अमेरिका के साथ तनाव काफ़ी ज़्यादा है इस इशू को लेके, पर नेटो में सबसे बड़ा ताकत अमेरिका का बाद टर्की ही है, तो उसको एकदम ना तो नकार सकता है इस संबंध को। और RUSSIA की सबसे बड़ी इसमें फ़ायदा ये है कि RUSSIA सबके साथ मिला के चल रहा है, किसको ऊपर डोमिनेट करने की कोशिश नहीं कर रहा है, और यही कह रहा है कि आप बैठिए, इसको सुलह कीजिए और इस पर हम आपको मदद करेंगे, हम डिक्टेट किसी को नहीं करेंगे, आप मिलके इसको डिसाइड करो। तो लगता है कि टर्की इससे खुश है कि अगर सीरियन सरकार इस इस इलाका, नॉर्थ ईस्टर्न इलाका जो है जिसके ऊपर बातचीत चल रही है, उस पर अगर सीरियन सरकार आ जाती है, मुझे लगता है Turkey का इसमें नाराज़गी नहीं होगी, क्योंकि Kurdish फोर्सेस इस इलाके को Turkey के अंदर कुछ करने के लिए इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। टर्किश इस पर अभी भी जो फोर्सेस भेजे हैं, ज़्यादातर इसको जो Free Syrian Army कह कह रहे थे, जिसका नाम दूसरे लोगों ने दिया हुआ है, ये ऐसे लोग हैं जो कि एक हिसाब से आईसिस अलकायदा लाइट कह सकते हैं। इनको अमेरिका, सऊदी अरेबिया, नेटो देशों सबको उकसाया हुआ था कि आप सीरिया के खिलाफ लड़ो। ये तो रजीम चेंज ऑपरेशन की कोशिश थी जिसमें Turkey भी शामिल था। अब Turkey इनको सीरिया के नॉर्थ ईस्टर्न इलाके में जो भेजा है, इसके पीछे उनकी अपनी सामरिक शक्ति बहुत ज़्यादा दिखने दिखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि एयर कवर वहाँ नहीं है। RUSSIA ने और सीरियन फोर्सेस ने एयर कवर नहीं देने दिया तुर्की को। तो मुझे नहीं लगता कि इस वक्त अभी भी Turkey का बहुत ज़्यादा स्टेक है इस इलाके को कब्जे करने में। ज़रूर जो भेजा है Free Syrian Army, उन्होंने उसके पीछे Turkey ज़रूर है, पर मुझे नहीं लगता लंबे अरसे के लिए वो लड़ना चाहते हैं। तो अगर समझौता हो जाता है और अब जिसलिए PUTIN के साथ मिलने जा रहे हैं एर्दोगान, उस पर अगर समझौता हो जाता है इस इलाके में जिसमें Kurdish खतरा उनको नज़र नहीं आएगा, मुझे लगता है कि ये संबंध एक तरह से शांति को ओर बढ़ेगा। और बिना जंग किए हुए 25 परसेंट जो इलाका इनके बेहाथ था, सीरियन सरकार के बेहाथ था, Assad सरकार के बेहाथ था, वो उनके हाथ में आ जाएंगे। एक बहुत बड़ी परिवर्तन है, एक साल से चल रहा है। इन्होंने इस पे जंग नहीं किया, मुझे लगता है उनके पहले से ही बहुत दिन से ये बातचीत चल रही है और उनको लगा था एक दिन ये चीज़ बदलेगी, जब बदलेगी तो बिना लड़े ये इलाका हमारे पास आ जाएगा। वाकई आज वही हुआ है। तो मुझे लगता है कि ये RUSSIA जो है वो दूरदर्शिता पर का परिचय यहाँ दे रहा है और सबके साथ बनाए रखने के जो राजनीति कर रहा है वो सफल होते दिखता है, जबकि अमेरिका का राजनीति दादागिरी की राजनीति है, धमकी की राजनीति है और इन सरकारों को कैसे पलटना है कि हमारे एक पूरे पूरा पिट्टू सरकार बने, इनकी कोशिश है। RUSSIA उस तरह से इनकी राजनीतिक चीज़ों में, कम से कम अंदरूनी राजनीतिक चीज़ों में दखलंदाजी नहीं कर रहा है, इसीलिए उसका एक भूमिका ज़्यादा उभर के आ रहा है। मैं समझता हूँ ये वेस्ट एशिया के लिए एक बहुत बड़ा परिवर्तन है। यमन भी उस शांति की तरफ बढ़ सकता है, सऊदी अरेबिया शांति की तरफ बढ़ सकता है। तो मैं सकता हूँ एक सी चेंज जो, जो कहते हैं वेस्ट एशिया में होने वाला है और उसका यही पहला अंक है एक हिसाब से, इस नाटक का पहला अंक यही है। और इसके ज़्यादातर जो परिणाम होंगे, अमेरिका, Israel जैसी शक्तियाँ जो इन चीज़ों पे दखलंदाजी कर रहा था और रेजिम चेंज ऑपरेशंस कर रहा था, ये मेरे ख्याल से पीछे हटेंगे।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। ज़मीनी स्थिति कुछ अलग है जो आपने सुनी, लेकिन विमर्श की दुनिया में यही कहा जाएगा कि अमेरिका कुछ करवा रहा है। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.